Hello everybody, welcome to our channel Our Health and Wellness. So today we are going to discuss about habits that cause hormonal imbalance. ऐसे कौन से हैबिट्स होते हैं जो hormonal imbalance कर सकते हैं? तो सबसे पहले तो आ जाता है ओबेसिटी, मोटापा। तो मोटापे की वजह से क्या होता है, हमारी बॉडी में हार्मोन्स बैलेंस में नहीं रह पाते हैं और इससे दूसरी समस्याएँ भी हो सकती हैं। तो सबसे पहले तो हमें प्रोसेस्ड फूड को कंज्यूम करना छोड़ना चाहिए, जितने भी junk foods and fast foods हैं उनको कंज्यूम करना छोड़ना चाहिए, क्योंकि इनमें फ़ैट ज़्यादा क्वांटिटी में होता है, जबकि प्रोटीन और विटामिन्स एंड मिनरल्स कम क्वांटिटी में होते हैं, जो हमें ओबेसिटी कॉज कर सकते हैं, मोटापा कॉज कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन आता है इंसोमनिया, यानी अगर आप कम सोते हैं तो इससे भी आपको hormonal imbalance की प्रॉब्लम हो सकती है। कम से कम सिक्स टू एट आवर्स की स्लीप हमारे लिए बहुत ज़रूरी है और वो भी समय पर। नेक्स्ट ऑप्शन आता है, अगर आप रिफाइंड ऑयल्स कंज्यूम करते हैं तो इससे भी hormonal इम्बैलेंसेस हो सकते हैं, क्योंकि इनमें सैचुरेटेड फैट अच्छी क्वांटिटी में होता है जो कि हार्मफुल इफ़ेक्ट्स डालते हैं हमारी बॉडी पर। तो इसके लिए हमें रिफाइंड ऑयल कंज्यूम करने को नहीं करना चाहिए और इसके, इससे बेटर ऑप्शन आपका आता है कि आप ऑलिव ऑयल कंज्यूम कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है, अगर आप ड्रिंकिंग की हैबिट है आपको तो ये आपको छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि इससे इन्फ्लेमेशन होता है बॉडी में और कॉर्टिसोल हार्मोन भी बढ़ जाता है जो कि स्ट्रेस का कॉज बनता है। नेक्स्ट आता है processed food, fast food, junk food. ये हमें कम से कम कंज्यूम करना चाहिए क्योंकि इसकी वजह से डाइजेस्टिव इश्यूज़ भी हो सकते हैं। नेक्स्ट आता है स्ट्रेस। अगर आप स्ट्रेस बहुत ज़्यादा लेते हैं तो इसको छोड़ना पड़ेगा क्योंकि इससे कॉर्टिसोल हार्मोन बढ़ जाता है और ये इम्बैलेंस कॉज कर सकता है। So that's all for the day. Thank you so much.